अनन्त का आना अनन्त जो टाइमलेस है समय हीन है जो इम्मिजरेबल है जिसको नापा नहीं जा सकता मापा नहीं जा सकता जो की अव्यक्त है अध्वेथ है जो पूर है वो आपके पास तब आता है जब आप अपने आपको पूरी तरह से डिस्ट्रॉई कर लेते हैं खतम कर लेते हैं यहां पर खतम करने का मतलब है कि जब आप अपने साइकलोजिकल स्ट्रक्चर को मनविज्ञानिक जो आपकी स्ट्रक्चर है अधियर इमोशन्स त्योरी कंक्लूजन्स वर्ड्स विचार मन इंसारी चीजों इंसारी चीजों को जब आप खतम कर देते हैं एंडिंग हो जाती इंसारी चीजों की तो वो चीज आपका दर्वाजा खोल देती है एक टाइमलेस चीज पर और वहाँ पर कोई फियर नहीं होता है वो कोई एस्वरेंज वाली जगह नहीं है या वो कोई फिजिकल प्लेस नहीं है और इन फैक्ट वह स्टेट ऑफ माइंड भी नहीं है वाइंड की स्टेट भी नहीं है मेरे शब्दों पर मत जाना जबए चैने के जोमिं कहे रहा हूंग के उसको समझने कोशिश ब्त करना विफ वाहिए उसको सुनना भी मत सुननी कुशिश travels करो सब स्हर्ण अगर यह शब्देक अपनी आप आ रहे हैं तुम्हारे पास और तुम्हें खुद बता का जा रहे हैं तो ठीक है अपनी तरब से कोई अफ़र्ट मत लगा अपनी तरब से कोई कोशिश मत लगा मेरे और तुम्हारे बीच में कोई बंधन नहीं है तुम और मैं एक ही है हम सब एक है वह अस्तित्वी हमारे साथ एक है यह सहज अवस्ता है जिसको मैं बड़ी ही चलांकी से शब्दों में प्रस्तुत कर रहा हूं और जो कि मुझे नहीं पता मैं क्यों कर रहा हूं करनी चाहिए नहीं करनी चाहिए यह पूर्ण उर्जागा सोर्स श्रूत अध्वुत अध्वेत अनंत इसका कोई छोर नहीं कोई चोटी नहीं कोई अंध नहीं तुम यही हो तुमारा सत्य यही है तुमारी यात्रा इसी से शुरू होते हो इसी पर खतम होती है तुम यहीं से आयो इसी में मिल जाओगे जैसे ही तुम खुद को जान जाओगे अभी हम सब एक जूटी जिन्दकी जीरे हैं इसमें दौन्द हमेशा रहेगा कहा ही क्या जा सकता है उसके बारे में जो अन कहा है डेली ध्यान करें मेरे साथ और हमेशा के लिए लाइफ टाइम के लिए कब्ड़ी इस्पिशल्टी कोड्स् कम्प्लीट स्पिछयुलटी प्रोग्राम मेरे जॉइन करें इस प्रोग्राम में आपको कुछ बेसिक चीजह मिलेंगी जिसमें आप सबच पाएंगे एक्षवल इस्प्रिच्वलटी क्या है कमेंट सेक्शन में वट्सब नमबर देरा रखा है और डिस्क्रिप्शन में थां